नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 29 अप्रैल 2023। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, हमारे पास में जो आर्टिकल्स हैं उनमें एक तो इंडिया पाकिस्तान रिलेशन को लेकर के है, दूसरा हेल्थ पे एक्सपेंडिचर को लेकर के है, तीसरा मलेरिया वैक्सीन से रिलेटेड है और चौथा सूडान में जो एक तरीके का कॉन्फ्लिक्ट राइज हो रहा है तो उसको लेकर के गम अरेबिक करके एक प्रोडक्ट है, राइट, उसकी सप्लाई में प्रॉब्लम आने आ रही है, तो उसको हम समझेंगे। तो चार आर्टिकल से देखते हैं इनको। फर्स्ट आर्टिकल है how India spends on health. हम हेल्थ पे खर्चा कैसे कर रहे हैं वो समझें। तो देखो, गवर्नमेंट का जीडीपी के परसेंट के हिसाब से अगर देखें तो हेल्थ पे एक्सपेंडिचर है वो राइज हुआ है, और दूसरा जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर होता है पेशेंट का वो कम हुआ है पिछले साल की बात अगर करें तो, मतलब पिछले कुछ सालों की अगर बात करें तो। ये नेशनल हेल्थ अकाउंट्स एस्टिमेट्स 2019-20 का डेटा रिलीज हुआ है, उसमें ये बात पता पड़ी है। अब क्या फाइंडिंग्स हैं, उन फाइंडिंग्स को वन बाय वन स्टडी करते हैं, तब और डिटेल में हमें पता पड़ेगा। सबसे पहला, गवर्नमेंट जो है वो 2015 में 2015 में जीडीपी के कंपैरिजन में 1.13% ही खर्च किया करती थी, जो कि बढ़कर के 1.35% तक पहुंच गया है। इसका मतलब पर कैपिटा अगर एक पॉपुलेशन में हम देखें ना कि गवर्नमेंट कितना पैसा खर्च कर रही है, तो जितना पैसा खर्च कर रही है उसको डिवाइड कर दें हम टोटल पॉपुलेशन से, तो पर कैपिटा हेल्थ स्पेंडिंग कितनी आ रही है हर एक इंडिविजुअल के लिए। 2015 में जो लगभग 1108 रुपये खर्च होते थे वो बढ़कर के 2014 रुपये होने लग गए हैं। लगभग लगभग गवर्नमेंट की तरफ से डबल खर्चा किया जा रहा है अभी हेल्थ पे। इसके अलावा 2025 तक जो टारगेट लिया हुआ था जीडीपी का कि हाँ जी 2.5% तक का हमारा इन्वेस्टमेंट रहेगा हेल्थ में, वो अभी भी अचीव नहीं हो रहा है। टारगेट तो दो हज़ार दो हज़ार पच्चीस तक 2.5% ऑफ जीडीपी है, पर अभी हम किस स्टैंड पे हैं, 1.35%। इसका मतलब अभी और पैसा बढ़ाना या हेल्थ सेक्टर के लिए एलोकेट करना बाकी है। इसके अलावा गवर्नमेंट जो खर्चा करती है हेल्थ सेगमेंट में, हेल्थ केयर के लिए, वो पहले कितने परसेंट हुआ करता था? पहले हुआ करता था 12.4%, ठीक है ना, मतलब पहले हुआ करता था 29%। अब कितना खर्च कर रही है गवर्नमेंट? 41.4%। इसका मतलब जितना भी हम हेल्थ केयर पे पैसा खर्च करते हैं, चाहे वो प्राइवेट हम इंडिविजुअल करें या गवर्नमेंट करें, तो उसमें गवर्नमेंट का शेयर पहले 29% ही हुआ करता था, अब वो 12.4% बढ़कर के कितना हो गया 2020 में, 41.4%। तो पहली फाइंडिंग तो ये है जीडीपी के कंपैरिजन में। दूसरा पॉइंट यहाँ पे जो फाइंडिंग में आता है वो ये कि आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर जो है वो थोड़ा सा भी कंट्रोल में आया है। इसका मतलब ये कि पहले क्या होता था कि दो हज़-, दो हज़ार पंद्रह के लगभग कि सौ रुपये अगर हमें हमारी ट्रीटमेंट के लिए खर्च करने पड़ते तो उसमें से sixty two point six percent, sixty two point six rupees तो हमारे पॉकेट से लगते थे।
है ना, पर उसमें अभी डिक्लाइन देखने को मिला है। कितना आ गया 2020 में? 47.1% तक। तो ये एक अपने आप में अच्छा अचीवमेंट है। तीसरी की फाइंडिंग क्या है कि जो टोटल हेल्थ केयर स्पेंडिंग है फाइनेंशियल ईयर 2020 में वो रहा आपका 55.9%, ठीक है, जिसमें आप मतलब जिसमें टोटल है हेल्थ एक्सपेंडिचर देखें तो वो प्राइमरी और सेकेंड सेक्टर वाइज अगर देखें, सेकेंड केयर वाइज, ठीक है, प्राइमरी केयर में कितना खर्च हो रहा है 55.9%, सेकेंडरी केयर में 29.6%, टर्शरी केयर में 6.4%, जो कि 2015 में किस स्टेटस पे थी 51, 21, 14%। इसका मतलब कि 2015 के कंपैरिजन में प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो, टर्शरी, तीनों केयर्स में गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर जो है वो राइज हुआ है। तो ये अपने आप में एक अच्छी बात है क्योंकि प्राइमरी सेक्टर में पैसा खर्च करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि एक ग्राउंड लेवल पे मान लो गांव में अगर ट्रीटमेंट मिल जाएगा तो फिर शहरों की तरफ भागना नहीं पड़ेगा और बीमारी को शुरू में ही पकड़ लिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा गवर्नमेंट की तरफ से जो सोशल सिक्योरिटी एक्सपेंडिचर है, जैसे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, ठीक है, इंश्योरेंस स्कीम, या फिर हम राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना है, या फिर स्टेट की जो स्कीम्स चलती हैं उनमें अगर देखें तो आप देखो कि 2015 में कितना खर्चा करती थी गवर्नमेंट, 5.7%, अभी कितना कर दिया उसको बढ़ा करके 9.3%। तो ये सारा स्टार्ट्स है, ये डेटा आपके बहुत हेल्प करेगा आंसर राइटिंग में, और हो सकता है इस पे बेस्ड आपको प्रीलिम्स में क्वेश्चन मिल जाए, इस डेटा पे बेस्ड ऐसे क्वेश्चंस आने लग गए हैं आजकल। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट है वो कि गवर्नमेंट और हम प्राइवेटली जो पैसा खर्च कर रहे हैं हमारे पॉकेट से, उसका अगर कंपैरिजन देखें, देखो हमारा जो गवर्नमेंट का भी एक्सपेंडिचर हमने देखा कि जीडीपी का 1.35% तक हमारी गवर्नमेंट पहुंचा चुकी है हेल्थ पे एक्सपेंडिचर को, तो उसमें देखो कैपिटल एक्सपेंडिचर भी है ना वो इन्वॉल्व है। इसका मतलब जो हॉस्पिटल नए खुल रहे हैं, ठीक है, या फिर कोई भी नई फैसिलिटी खुल रही है प्राइमरी हेल्थ केयर से रिलेटेड, या हेल्थ केयर में वेलनेस सेंटर्स हैं वो ओपन किए जा रहे हैं, वो भी इंक्लूडेड है। जबकि दूसरे कंट्रीज़ में ज़्यादातर जो देखा जाता है वो करंट हेल्थ एक्सपेंडिचर को कवर किया जाता है। इसका मतलब कि डे टू डे लाइफ में कितना पैसा खर्च हो रहा है वो, तो उसमें अगर देखें तो एक्चुअल में कितना हम खर्चा कर रहे हैं 1.04%। इसका मतलब कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो है हेल्थ में उसको अगर हम माइनस कर दें टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर में से, तो जीडीपी का 1.04% जो है वो हेल्थ केयर पे खर्च हो रहा है। तो इस कैटेगरी के हिसाब से देखें तो इंडिया एक सौ चौरासी कंट्रीज़ में एक सौ चौंसठवें नंबर पे स्टैंड करता है, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखोगे। फिर टोटल स्पेंडिंग की बात करें जिसमें गवर्नमेंट भी आ गई, प्राइवेट प्लेयर्स भी आ गए, इंडिविजुअल भी आ गए, ये सब मिलके जो पैसा खर्च करते हैं, अगर इसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जीडीपी का अगर परसेंटेज देखें तो वो 2015 में हुआ करता था 3.9%, जो कि घट करके 3.3% हो गया। ये एक रिवर्स ट्रेंड है ये आप ज़रूर ध्यान रखोगे। टोटल एक्सपेंडिचर हेल्थ पे गवर्नमेंट का तो बढ़ा है, इसका मतलब प्राइवेट प्लेयर्स और इंडिविजुअल्स का जो एक्सपेंडिचर या पार्टिसिपेशन है हेल्थ केयर में वो रिड्यूस हुआ है। जो पहले 3.9% हुआ करता था वो 3.3% पे आ गया जीडीपी के कंपैरिजन में। इसके अलावा health and wellness centres open किए जा रहे हैं, आयुष्मान भारत स्कीम के तहत इंश्योरेंस दिया जा रहा है। तो बोले ये बहुत बढ़िया कदम है, पर इनको टाइमली और एक प्रॉपर मैनर में इम्प्लीमेंट करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है, ये करना ज़रूरी है। इसके अलावा आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर जो है वो समय के साथ रिड्यूस हो रहा है, नो डाउट, इसको हमें और कम करना होगा। हमारे यहाँ पर हेल्थ कॉस्ट, चाहे फिर वो पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल में सर्विसेज लेनी हो या फिर मेडिसिन परचेज करने से जो कॉस्टिंग आती है, ठीक है, बोलो वो अभी भी ज़्यादा है, उसको हमें कंट्रोल करना होगा। फिर इंश्योरेंस पे जो खर्चा किया जा रहा है उसकी बात करें तो देखो गवर्नमेंट का जो पार्टिसिपेशन है हेल्थ इंश्योरेंस में वो लगभग लगभग 3.8% के लगभग पार्टिसिपेशन था 2015 में, जो कि बढ़कर के 6.37% तक पहुंच गया। इसका मतलब क्या हो गया कि इंश्योरेंस सेगमेंट में गवर्नमेंट अपना पार्टिसिपेशन बढ़ा रही है, जबकि दूसरी तरफ प्राइवेटली परचेज जो हेल्थ इंश्योरेंस है, जैसे कि हम किसी प्राइवेट कंपनी से हेल्थ इंश्योरेंस ले प्रीमियम के बेसिस पे, तो उसमें भी देखें तो राइज देखने को मिला है। पहले 3.9% हुआ करता, जो बढ़कर के 7.72% हो गया 2020 में। तो ये डेटा अपने आप में कुछ काम करेगा, आप ज़रूर इसको लिख के रखना। इसके आगे स्टेट्स का क्या परफॉर्मेंस है, देखो नेशनल हेल्थ पॉलिसी जो 2017 में आई थी उसमें ये था कि स्टेट गवर्नमेंट्स को अपने टोटल बजट का 8% जो है वो हेल्थ केयर को डेडिकेट करना चाहिए, ठीक है। पर सच्चाई ये है कि रेयरली एक या दो ऐसे स्टेट्स हैं जो 8% या उससे ज़्यादा अपने बजट का परसेंटेज खर्च कर रहे हैं हेल्थ केयर पे, जिनमें एक तो दिल्ली, पुदुचेरी, ये दो तो हो गए आपके यूटीज़, बाकी मेघालय, गोवा और केरला, ये तीन स्टेट्स ऐसे हैं जो 8 या 8 से ज़्यादा परसेंट खर्च कर रहे हैं अपने बजटरी एलोकेशन में हेल्थ के लिए। तो ऐसे में हेल्थ एक स्टेट सब्जेक्ट है, तो स्टेट गवर्नमेंट को एक फ्रंट रोल प्ले करना चाहिए। वैसे ऐसी बात नहीं है कि कोई स्टेट गवर्नमेंट कर नहीं रही है, जैसे रिसेंट राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा एक एफर्ट डाला गया कि हम राइट टू हेल्थ जो है वो एक्ट लाएं, ठीक है, उसको लेकर के प्रोटेस्ट भी ज़बरदस्त हुआ वैसे तो, पर यहाँ पर राइटर बोल रहे हैं, डॉक्टर मुख, राइटर मतलब एक्सपर्ट बोल रहे हैं डॉक्टर मुखोपाध्याय जी, इनका ये कहना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को सपोर्ट देना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट्स को, जिससे कि इस तरीके के लॉज आएंगे तो और ज़्यादा हेल्थ जो है वो इंक्लूसिव हो पाएगी। तो ये अपने आप में स्टार्ट्स पे बेस्ड पूरा आर्टिकल था, पर इससे एक बहुत अच्छा नैरेटिव जो है वो हम क्रिएट कर सकते हैं, या फिर हम एक कुछ एनालिसिस क्रिएट कर सकते हैं कि क्या देखने को हमें मिला रिसेंट रिपोर्ट के बेसिस पे कि हेल्थ सेक्टर में क्या पार्टिसिपेशन या क्या क्या इंक्रीज किया है गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से।
अगला आर्टिकल है पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी, उनकी विजिट अगले हफ्ते इंडिया में हो रही है, तो उसको लेकर के क्या अभी हम सोच सकते हैं, क्या समझ सकते हैं। तो निरुपमा सुब्रमण्यन जी का यहाँ पर ओपिनियन है, अपना एनालिसिस है कि भाई सीधी बात है, एससीओ की जो मीटिंग अटेंड करने बिलावल भुट्टो जरदारी आ रहे हैं पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, गोवा में जो मीटिंग होने वाली है वो केवल मल्टीलैटरल ऑब्लिगेशन को फुलफिल किया जा रहा है। इसका मतलब इंडिया पाकिस्तान के बीच में कोई ऐसी केमिस्ट्री नहीं है जिसकी वजह से पाकिस्तान के लीडर इंडिया में आए। दोनों के बीच में बिल्कुल डाउन चल रहा है रिलेशनशिप की अगर बात करें। और ये चीज़ हमारे external affair minister S Jaishankar ji ने पनामा सिटी में एक इंटरव्यू के दौरान कही भी थी। बोले क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म सच्चाई है कि पाकिस्तान से चल रहा है, वो लगातार एनकरेज कर रहे हैं, स्पॉन्सर कर रहे हैं और बढ़ावा दे रहे हैं कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म प्रमोट हो और इंडिया को डिस्टेबलाइज किया जाए। तो बोले कि यहाँ पर हम बस केवल आस लगा के बैठे हैं कि जी कल को ना पाकिस्तान सुधर जाएगा और हम उसके साथ एंगेज कर लें, बाकी ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं है पाकिस्तान से इंडिया को। सेम चीज़ पाकिस्तान ने कही है कि भाई हम संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हैं, उसके चार्टर और उसके प्रोसेसेस के लिए हम कमिटेड हैं, तो ऐसे में हम पार्टिसिपेट करने के लिए जा रहे हैं इंडिया, बाकी और इसके अलावा कुछ और है नहीं। इंडिया की तरफ से लगातार ये कहा जाता है कि बोलो वर्ल्ड के सामने ये बिल्कुल इमेज क्लियर है कि पाकिस्तान की सरजमी से ही टेररिज्म को प्रमोशन मिलता है। और ये फैक्ट है कि 9/11 अटैक का जो main culprit Osama bin Laden वो कहाँ पकड़ा गया, एबटाबाद पाकिस्तान में। तो ये चीज़ एकदम क्लियर है, इसमें डाउट ही नहीं है। अब चाहे पाकिस्तान की तरफ से कितना ही कह दिया जाए कि भले गुजरात के राइट्स जो हुए थे, दंगे हुए थे 2002 में, बोले उस टाइम के चीफ मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हुआ करते थे, बोले उनके ऊपर वो एक तरीके से उनके वो भी एक टेररिस्ट टेररिज्म का एक्ट था। वो बात अलग है कि अभी तक वो साबित नहीं हो पाया, सुप्रीम कोर्ट की भी कई सुनवाइयाँ हो चुकी हैं और इस बात को अब कोई ज़्यादा तवज्जो भी नहीं देता है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो मतलब पाकिस्तान और इंडिया की रिलेशनशिप बिल्कुल डाउन है। रही सही में हम ये एक्सपेक्ट करते कि क्या पता कोई बातचीत हो ही जाए अगर विजिट पे आ रहे हैं, ठीक है जी बिलावल भुट्टो, पर सच बात तो ये है कि पूंछ में जो अभी अटैक हुआ, ठीक है, एम्बुश जो हुआ जिसकी वजह से हमारे 5 सोल्जर्स की डेथ हो गई, तो वो आप देखो कि यहाँ पर सीधा सा जो एक ऑप्शन था ना कि एससीओ की मीटिंग हो, उसमें इंडिया पाकिस्तान के बीच में कोई बातचीत हो, उसको एकदम से ख़त्म कर दिया है। दूसरी, पाकिस्तान का जो प्रॉक्सी है, प्रॉक्सी का मतलब जो एक पाकिस्तान का नाम लेकर के इस्लाम का, इस्लाम रेडिकलिज्म एक्सट्रीमिज्म का नाम लेकर के जो ग्रुप ऑपरेट करता है जैश ए मोहम्मद, उसी का एक एसोसिएट ग्रुप है जिसका नाम है पीपल्स एंटी फासिस्ट फोर्स। उसने इस पूंछ में जो अटैक हुआ इसको क्लेम किया, बोला हमने किया ये अटैक। तो एक और फिर पाकिस्तान पर सवाल उठते हैं और ये डिस्कशन हम ऑलरेडी बैक टू बैक कर भी चुके हैं।
ठीक है, कि किस तरीके से इंडिया पाकिस्तान रिलेशन पे ये बहुत बड़ा डेंट है। ओके, इसके अलावा पाकिस्तान के हालात देखें तो पाकिस्तान इंडिया के साथ रिलेशन अच्छे करे, इसके लिए इंटरनली ऐसा कोई सराउंडिंग या ऐसी सिचुएशन बनी हुई नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में जो अपोजिशन लीडर है इमरान खान, वो रोड पे उतरे हुए हैं एकदम, भाई साहब हर तरीके से सरकार को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। और वहीं पर अगर पाकिस्तान की तरफ से एंगेजमेंट अगर इंडिया से हो जाती है तो और ज़्यादा उस माइलेज गेन कर लेगा इमरान खान। दूसरी तरफ जो previous army chief general Qamar Javed Bajwa, उन्होंने अपनी टाइम, अपने टेन्योर के टाइम पे कहा था कि भाई इंडिया के साथ हमें अपने रिलेशन अच्छे कर लेने चाहिए, पर उस टाइम पे इमरान खान ने अपनी तरफ से कोई एफर्ट नहीं लगाए और एक ही कंडीशन पुट की, क्या कि बोला कश्मीर का 2019 का जो रेजोल्यूशन है इंडियन पार्लियामेंट का, बोला उसको रिवर्स करना पड़ेगा। तो इंडिया ने बोल दिया, बोला हो गया तुम्हारा, बहुत है, इतना ज़्यादा कुछ होना जाना है नहीं, ठीक है। और इसके अलावा भी पाकिस्तान की तरफ से कई बार ऐसे स्टेटमेंट्स आए हैं कि इंडिया के साथ हमें ट्रेड ओपन कर लेना चाहिए, ठीक है। और वहीं पर पता पड़ा कि पहले दिन तो ये बात बोल दी, अगले ही दिन बोल दिया, बोले इंडिया के साथ ट्रेड हम तभी करेंगे जब कश्मीर को स्पेशल स्टेटस मिल जाएगा। भाई इंडियन पार्लियामेंट सोवरन है, अपने हिसाब से डिसाइड करेगी, और यही चल रहा है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो इश्यूज बहुत सारे हैं, उनमें मेन इशू है कश्मीर का, उसको लेकर के ये प्रॉब्लम क्रिएट होती रहती है। अब सवाल, अब और क्या प्रॉब्लम है जरदारी के सामने, मतलब इसके बिलावल भुट्टो के सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि आते आते भी पीछे से स्टेटमेंट मिल रहे हैं, जैसे शाह, जैसे वहाँ के former foreign affair minister Qureshi, ठीक है, शाह मसूद कुरैशी, ठीक है, नाम अगर मैं गलत नहीं पढ़ रहा हूँ प्रोबेबली यही है, शाह मोहम्मद कुरैशी, इमरान खान की मिनिस्ट्री में हुआ करते थे, कैबिनेट में, ठीक है। तो इनका ये कहना है कि भाई कश्मीर का नाम लेना मत भूलना वहाँ पर जाकर के, कि कश्मीरी भाइयों का बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और उनको आप बचाने की ज़रूर बात करना। अरे भाई कश्मीर कश्मीर करके तो पाकिस्तान बर्बाद हो गया, और मुझे लगता भी नहीं है, आई I mean mean, मुझे का मतलब हो गया ऐसा लगता भी नहीं है कि हाँ कश्मीर को लेकर के अब ज़्यादा माइलेज गेन कर भी पा रहा है पाकिस्तान, ठीक है। तो ये एक मुद्दा हो जाता है। फिर अनप्रिडिक्टेबिलिटी भी बनी हुई है, क्या पता बात हो जाए, क्योंकि 2002 में सार्क मीटिंग हुई थी काठमांडू नेपाल में, उस टाइम पर अटल बिहारी वाजपेयी जी हमारे प्राइम मिनिस्टर थे और जनरल परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान के प्रेसिडेंट, तो दोनों के बीच में साइडलाइन में बातचीत हुई थी। तो छः महीने छः साल तक इंडिया पाकिस्तान रिलेशन जो थे तो वो कहीं ना कहीं अच्छे भी नहीं हुए तो बिगड़े भी नहीं थे। इसके अलावा भी 2016 में heart of Asia summit organise हुई थी अमृतसर में, तो उस टाइम पर शाह नवाज शरीफ की गवर्नमेंट चलती थी, नवाज शरीफ में वहाँ पर फॉरेन अफेयर मिनिस्टर सरताज अजीज़ वो पार्टिसिपेट करने के लिए आए थे। तो गोवा में भी हो सकता है कि ऐसे अनएक्सपेक्टेड कोई चीज़ हो, बाकी तो देखते हैं, वक्त बताएगा। सिचुएशन तो ये है अभी करंटली कि इंडिया पाकिस्तान की रिलेशन बिल्कुल भी ठीक नहीं है, तो बातचीत होने की कोई चांसेस लग नहीं रहे हैं। तो ये था पूरा आर्टिकल।
नेक्स्ट आर्टिकल है गम अरेबिक। बेसिकली देखो सूडान में आप देखोगे अभी लड़ाई चल रही है, ठीक है, एक तरफ तो पैरामिलिट्री फोर्सेज, एक तरफ आर्मी है, दोनों के बीच में लड़ाई चल रही है। तो क्या है कि ये जो फिजी ड्रिंक्स आती है ना, कोल्ड ड्रिंक और ये हम जो कहते हैं सॉफ्ट ड्रिंक जिसको बोलते हैं, या फिर जो कैंडीज जो बनती हैं, जो स्वीट हम कन, मतलब एक तरह प्रेजर बेवरेजेस की बात कर लो आप चाहे, ठीक है, तो बोले सूडान से ये सप्लाई होती है गम अरेबिक, और इसकी सप्लाई जो है वो डिसरप्शन में है। और गम अरेबिक देखो इस तरीके से लगती है, ये अकाशिया का पेड़ होता है, उस पर ये गम अरेबिक लगता है, और ये एक एडेसिव का काम करता है जो भी हम खाने की चीज़ें हम कंज्यूम करते हैं उनमें, ठीक है। तो वर्ल्ड में गम अरेबिक की जो सप्लाई होती है सेवेंटी परसेंट के लगभग कहाँ से, कुछ कंट्रीज में से होती है, और उसमें मेन रीजन आता है साहिल रीजन जो अफ्रीका में लोकेटेड है, और साहिल रीजन में बिल्कुल सेंटर में लोकेटेड जो कंट्री है उसका नाम है Sudan, third largest country of Africa, और वहां से ये गम अरेबिका की सप्लाई होती है। और इस सब इसकी सप्लाई अब जो है डिसरप्शन में है। अब आप देखो कि कोका कोला, पेप्सिको ये जो प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है, या कुछ कैंडीज हैं जो बनती हैं, उनमें ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट का काम करता है गम अरेबिका, ठीक है ना। और अब ये जो ड्रिंकिंग कंपनीज हैं ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है कि बोला अगर वहाँ पे लड़ाई होगी तो सप्लाई प्रॉपर नहीं हो पाएगी, तो इन्होंने तीन चार महीने का या छः महीने का स्टॉक पहले ही इकट्ठा कर लिया कि पता नहीं लड़ाई कितनी क्या लंबी चलेगी। अब देखो होता क्या है, गम अरेबिका का काम क्या है, ये देखो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस में काम आता है, फूड या ड्रिंक कंपनीज यूज़ किया करती हैं। इनका ड्राई वर्जन है वो तो स्प्रे होता है पाउडर की तरह, ठीक है, और इसका देखा जाए तो कॉस्मेटिक और प्रिंटिंग मैन्युफैक्चरिंग में भी काम आता है। तो कॉस्मेटिक और प्रिंटिंग मैन्युफैक्चरिंग में तो देखो गम अरेबिका का कोई ऑल्टरनेट निकाला जा सकता है, पर ये जो फिजी ड्रिंक्स आती हैं, जो कोल्ड ड्रिंक सॉफ्ट ड्रिंक आती है, इनके लिए आप इनके पास सब्सटीट्यूट अवेलेबल नहीं है। ये क्या करता है कि जो भी इंग्रेडिएंट होता है ना उस लिक्विड में, जो आप बॉटल खरीदते हो ड्रिंक कोल्ड ड्रिंक की, तो उसमें जो इंग्रेडिएंट्स होता है ना उनको सेपरेट होने से रोकता है ये, मतलब उनको एक साथ मिक्स करके रखता है। आप कितने दिन तक बॉटल पड़ी रहती है उस बॉटल में, कभी हम नोटिस करते हैं कि पूरा इंग्रेडिएंट मटेरियल वो नीचे बैठ गया, पानी ऊपर रह गया, ऐसा कुछ दिखता है नहीं। वहां पर एक वो सोल्यूशन जो है बॉटल के अंदर का, वो जो कोल्ड ड्रिंक वाला जो मटेरियल है वो ऐसे कैसे दिखता है आपको, पाँच तीन चार कितने दिनों तक आप रख लो, महीनों तक रख लो, तो वो जो स्टिकनेस है, वो जो ग्रिप है, वो जो एक अट्रैक्शन का जो पॉइंट यहाँ पर बना हुआ है इंग्रेडिएंट्स के बीच में, ठीक है, स्टिकीनेस क्रिएट करने वाला, वो गम अरेबिका के बेसिस पे ही होता है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है अपने आप में, ठीक है। तो ये पॉइंट था गम अरेबिका से रिलेटेड।
फिर देखो नेक्स्ट आर्टिकल तो है आपका मलेरिया वैक्सीन से रिलेटेड। देखो मलेरिया बेसिकली वेरिएंट होता है, कई प्लाज्मोडियम वेरिएंट है, एक तो पी विवावैक्स है और एक है पी फैल्सीपैरम। पी फैल्सीपैरम जो है वो अफ्रीकन रीजन में ज़्यादातर फैला हुआ है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा बीमारियां, बहुत ज़्यादा मलेरिया के केसेज आते रहते हैं। और पी विवावैक्स की बात करें तो ये ज्योग्राफिकली सबसे ज़्यादा फैला हुआ है कहाँ पे, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में, ठीक है। इसका मतलब अफ्रीकन रीजन में तो पी फैल्सीपैरम है और अफ्रीका के अलावा जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पर मलेरिया के केसेज आते हैं पी विवावैक्स के होते हैं। ये दोनों के दोनों प्लाज्मोडियम के वेरिएंट्स हैं, ठीक है। वैसे देखा जाए तो मलेरिया को कंट्रोल करने के लिए मलेरिया को कंट्रोल करने के लिए 1998 में प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था जिसका नाम है रोल बैक मलेरिया। उससे ये हुआ कि मलेरिया से जो डेथ होती थी उनको 50% तक रिड्यूस किया जा पाया। इसके अलावा 2015 में मलेरिया इरेडिकेशन प्रोग्राम भी लॉन्च हुआ, उससे भी बहुत सारी मॉर्टेलिटी रेट और ये डिक्लाइन देखने को मिला। पर फिर भी आज की सच्चाई ये है कि 4 लाख के लगभग लोग हर साल मरते हैं मलेरिया की बीमारी से, ठीक है। अब कोविड नाइन्टीन जब से आउटब्रेक हुआ है तब से ये जो एग्जिस्टिंग दूसरी बीमारियां थी ना उन पे अटेंशन छूट गया, तो वो और ज़्यादा बिगड़ गया मामला। डब्ल्यू एच ओ की रिसेंट गाइडलाइंस की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ ने थीम डिक्लेयर की है time to deliver zero malaria, जिसमें invest, innovation, innovate and implement ये थीम रखी गई है। और वर्ल्ड मलेरिया डे है जो 25 अप्रैल को आता है, इसी पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। अब देखो कि मलेरिया को कंटेन करने के लिए वैक्सीन्स की हम बात कर रहे हैं, तो वैक्सीन्स में एक तो ये है डब्ल्यू एच ओ ने last year R T S S, ये एक वेरिएंट है वैक्सीन का जिसको अलाउ किया है कि हाँ जी वैक्सीनेशन दिया जाए, जिससे कि मलेरिया की जो सीवियर स्टेट होती है ना, जिसमें मोर्टेलिटी या फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो बोला उसको हमें कंट्रोल करना है, तो अफ्रीकन कंट्रीज में अलाउ कर दिया गया है आर टी एस एस को। ये वैक्सीन जो है वो किसने डेवलप किया है? ये GlaxoSmithKline, Walter Reed Army Institute of Research, Path Malaria Vaccine Initiative, Bill and Melinda Gates Foundation, Wellcome Trust, इन्होंने मिलकर के पिछले 30 साल से काम किया, तब जाकर के आर टी एस एस ये वैक्सीन तैयार हुआ है। वैसे देखा जाए तो एफिकेसी कितनी है, 30 से 40% ही है, होनी चाहिए कितनी और भी ज़्यादा, पर वही चीज़ है कि इस वैक्सीन को देने से फ़ायदा ये हुआ है, जैसे घाना, कीनिया, मालावी, ये इक्वेटोरियल कंट्रीज़ हैं अफ्रीका के, वहाँ पर मलेरिया से जो सीवियर मलेरिया का जो लेवल था उसको कंट्रोल करना पॉसिबल हो पाया है। ये वैक्सीन इंडिया की तरफ से भारत बायोटेक जो है वो मैन्युफैक्चर कर रहा है और ये बताया जा रहा है कि वैक्सीन ये 2029 तक केवल और केवल इकलौती एक कंपनी भारत बायोटेक रह जाएगी जो इस वैक्सीन को प्रोड्यूस करेगी। इसके अलावा दूसरा वैक्सीन कैंडिडेट है that is R twenty one, ये भी आर टी एस एस के हिसाब से ही काम करने वाला है। लिवर स्टेज के ऊपर देखो आपको पता ही है पैरासाइट लिवर को इन्फेक्ट करता है, ठीक है, जो प्लाज्मोडियम होता है।
तो ओवरऑल देखें तो लिवर स्टेज पे जो पैरासाइट पहुंचा था उसको ट्रीट, उसको रोकने के लिए ये किया जा रहा है। इस पे रिसर्च कौन कर रहा है? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। और इसके मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो डील फाइनल हो रही है वो सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है वैक्सीन्स की अगर बात की जाए तो। कुल मिलाकर के वैक्सीन्स का काम तो हो रहा है, पर मलेरिया का ये जो प्लाज्मोडियम है ना, मलेरिया फैलाने वाला ये जो पैरासाइट है, ये इतना ज़्यादा एवोल्यूशनरी रहता है, इतने सारे वेरिएंट्स हैं कि इसको टैकल करना बड़ा मुश्किल है, ठीक है। इसके अलावा इंडिया की बात करें, इंडिया में रिसर्च तो देखो controlled human malaria infection studies हैं वो कंटिन्यू चल रही हैं, फास्ट ट्रैक इनिशियल असेसमेंट्स हैं वो चल रहे हैं वैक्सीन्स के, ऐसी बात नहीं है इंडिया में काम नहीं हो रहा, हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा International Centre for Genetic Engineering and Biotechnology New Delhi, उन्होंने सक्सेसफुली, सक्सेसफुली दो experimental recombinant blood stage malaria vaccine तैयार भी कर लिए हैं, जो कि पी फैल्सीपैरम और पी विवावैक्स दोनों के दोनों को टैकल करने के लिए काम कर रहे हैं, और उसमें फर्स्ट फेज का जो ट्रायल है वो चल रहा है, ठीक है, और उसमें कुछ प्रॉमिसिंग आउटकम्स भी मिले हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इंडिया भी पीछे नहीं है। अब देखो बात है सक्सेस की, तो देखो लंबा रास्ता है, मल्टीपल स्टेक होल्डर्स को साथ में आना पड़ेगा, क्योंकि ये वैक्सीन, ये जो पैरासाइट है, एक तो इसके वेरिएंट्स और उसमें फिर म्यूटेशन, या म्यूटेशन के अलावा जो वेरिएंट्स हैं उनका इन्फेक्शन के इन्फेक्ट, इन्फेक्ट करने के बाद में फिर बॉडी में एवोल्यूशन, तो वो सारी चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्स बना देती है सिचुएशन को। तो ऐसे में सभी कंट्रीज़ को मिलकर के काम करने की ज़रूरत है। ज़्यादा देखो प्रॉब्लम मलेरिया से किन कंट्रीज़ में रहती है, लोअर और मिडिल इनकम कंट्रीज़ में। तो ऐसे में इंडिया जो है, जिसको वर्ल्ड फार्मेसी के तौर पे कंसिडर किया जाने लग गया है, तो इंडिया को खुद को भी इस काम में अपने आप को झोंक देना चाहिए। तो ये आर्टिकल था मलेरिया से रिलेटेड। तो चार आर्टिकल्स थे एक्सप्लेन पेज से, खत्म। Thank you very much.